फिल्म की शुरुआत में मेन कैरेक्टर चार्ली को दिखाते हैं, जो एक प्रोफेसर है और बच्चे को इंग्लिश पढ़ाता है, ऑनलाइन क्लास देता है, लेकिन हमेशा अपना कैमरा बंद रखता है क्योंकि वो जानता है कि अगर लोगों ने मेरी शक्ल और बॉडी देख लिया तो सब डर जाएंगे, क्योंकि उस बेचारे का वजन काफी बढ़ गया था। और आज भी वो क्लास दे रहा था तो अचानक उसे दिल का दौरा पड़ता है। उसे लगता है कि मेरे मरने का टाइम आ गया है, इसीलिए फाइल पास रखी हुई है, उसको उठाता है जिस पर एक ऐसे लिखा हुआ था और उसी पढ़ने लगता है। तभी बाहर से एक लड़का अंदर आता है। वो कुछ कहता उसके पहले ही चार्ली लड़के के हाथ में वो ऐसे देकर कहता है कि इसे जोर जोर से पढ़ो। वो लड़का भी बिना सोचे समझे पढ़ना शुरू कर देता है। हालांकि चार्ली को लग रहा था कि वो मरने वाला है, पर वो शांत हो गया था और दिल की धड़कनें भी शांत हो गई थी। उस लड़के से पूछता है कि तुम कौन हो? ये बताता है मैं चर्च की तरफ से आया हूँ, एक प्रीस्ट हूँ और गॉड के मैसेज हर घर में पहुँचाता हूँ। और वैसे ये बताइए, आपने मुझे ये ऐसी पढ़ने को क्यों कहा? चार्ली जल्द ही जवाब देता है कि ये काफी अच्छा और मेरा पसंदीदा है। जैसे ही मुझे लगा मैं मरने वाला हूँ तो आखिरी बार सुनना चाह रहा था। बस उनकी बातें चल ही रही थी कि तब यहाँ एक औरत आती है जो चार्ली की दोस्त है और यही उसकी देखभाल भी करती है। वो चार्ली को चेक करती है, देखती है मी ब्लड प्रेशर काफी बढ़ा हुआ था। वो टेंशन में आ जाती है, यही सोचकर कि अगर जल्दी से हॉस्पिटल ना ले जाया गया तो ऐसे ही मर जाएगा। वो चार्ली को समझाने लगती है कि प्लीज चले जाओ हॉस्पिटल, जिसके लिए वो मना कर देता है कि नहीं, मैं नहीं जाना चाहता हॉस्पिटल, वैसे भी मेरे पास इतने पैसे नहीं है। तभी उसकी नजर वो लड़के पर जाती है। वो पूछती है कि तुम कौन हो? वो अपने बारे में बताता है, साथ ही वो अपने चर्च का नाम भी बताता है। ये सुनकर वो चिढ़ जाती है, कहती है कि मुझे उस चर्च से नफरत है क्योंकि उस चर्च झूठे दावे करते हैं कि हम लोगों की जान बचाएंगे, मेरी मदद करेंगे, और अब की बार भी वही ड्रामा कर रही है कि हम चार्ली की जान बचा लेंगे। प्रीस्ट कहते हैं ऐसा कुछ नहीं है, हम सच में चार्ली की जान बचाना चाहते हैं, गॉड का मैसेज उस तक पहुंचना चाहते हैं कि गॉड क्या कहना चाहते हैं, और फिर उस हिसाब से वो अपनी जिंदगी को जिए। वो कहती है कि बेहतर होगा तुम यहाँ से चले जाओ क्योंकि ना मुझे और ना ही चार्ली को इन बातों पर यकीन है। चर्च से तो हम दोनों सख्त नफरत करते हैं क्योंकि वहां पे जाने से बस दुख ही मिले हैं। दरअसल चार्ली का सबसे खास दोस्त वही रहा करता था। वो और चार्ली एक दूसरे को प्यार करते थे, लेकिन जब एक दिन उसके दोस्त की मौत हुई तो चार्ली ने टेंशन लेकर अपनी ऐसी हालत कर ली, उसे खतरनाक बीमारी हो गई। इस तरह चर्च से उसे इतना बड़ा दुख मिला। उसकी बातें सुनकर प्रीस्ट वहां से चला जाता है। उसकी दोस्त को समझ जाती है कि चार्ली को भूख लगी है, तो वो उसके लिए चिकन से भरी हुई बकेट लाती है जो उसे बहुत पसंद थी और मजे लेके वो उसे खाने लगता है। ऐसे ही रात हो जाती है। आधी रात को भी चार्ली वो ऐसे पढ़ता है और फिर कपड़े उतार कर स्टैंड लेकर कमरे की तरफ जाने लगता है। अब यहाँ हम पहली बार उसकी बॉडी को देखते हैं तो काफी बड़ा है, हर जगह से फैला हुआ है, जिस वजह से उसे चलने फिरने में यहाँ तक कि सांस लेने में भी मुश्किल हो रही है। वो जैसे ही बेड पर लेता है, हम उसकी आंख देखकर समझ जाते हैं कि वो कितना दर्द में है। अगली सुबह जब वो जागता है तो नेट पर अपनी बीमारी के बारे में सर्च करता है। सारी बातों को पढ़कर वो समझ जाता है कि वो कुछ दिनों का मेहमान है, लेकिन फिर भी इधर उधर को चीजें खाता है, चॉकलेट निकाल कर खाने लगता है, मगर अच्छे काम भी वो नहीं छोड़ता, जैसे कि साफ रहना, शेव करना, वो चिड़ियों को दाना डालता है। ये सब करने के बाद अपनी जगह पे आके बैठ गया था। तभी दरवाजा खोलकर एक लड़की अंदर आती है जो उसकी बेटी थी।
इसका नाम एनी था। जब आठ साल की थी तो चार्ली ने वाइफ और बेटी को छोड़ दिया था, क्योंकि वो दोस्त के साथ रहना पसंद करता था। अपनी वाइफ के साथ जरा भी खुश नहीं था और बस तभी से उसकी बेटी उससे नफरत करती है। उसे देखना तक नहीं चाहती क्योंकि बार बार उसे इस बात का एहसास होता है कि मेरे डैड ने हमें छोड़ दिया जब हमें उनकी जरूरत थी, लेकिन कभी कभी वो यहाँ आती है और हर बार अपने डैड से बदतमीजी से बात करती है, मगर चार्ली कभी उसके बात का बुरा नहीं मानता। आज भी वो एक के बाद एक उससे बदतमीजी कर रही थी, लेकिन फिर भी वो अपनी बेटी को मनाने के लिए कहता है कि मैं चाहता हूँ मेरी प्यारी बेटी तुम रोज यहाँ आओ, मेरे पास ही रहो, क्योंकि मैं जानता हूँ मेरे पास बस कुछ ही दिन रह गई। इस पर वो जवाब देती है कि मैं हर रोज यहाँ नहीं आ सकती, मेरे पेपर्स आने वाले हैं और इंग्लिश पेपर की मुझे सबसे बढ़ के चिंता है। तभी चार्ली बोलता है कि मैं तुम्हारी तैयारी करवा दूंगा पेपर्स में, क्योंकि मैं इंग्लिश का ही टीचर हूँ, बस तुम्हारा यही रहना। ये बात सुनकर भी उसको तरस नहीं आता, वहां से जाने लगती है। चार्ली बोलता है कि अगर तुम रोज आती रही तो मेरे अकाउंट में जितने भी पैसे हैं मैं वो सारे तुम्हें दे दूंगा, एक लाख से ज्यादा डॉलर्स है। ये बात सुनकर वो चुप हो गई थी, सोच में पड़ जाती है क्योंकि ये एक काफी बड़ी रकम थी। फिलहाल यह इसलिए नहीं बोलती क्योंकि अभी वो काफी परेशान है। वो अपने डैड को सिर्फ परेशान करने के लिए दरवाजे पर आती है और कहती है कि अगर आप चाहते हैं मैं रोज आपसे मिलने आऊं तो अभी बगैर वोकर का सहारा लिए पैदल चलकर मेरे पास आए। वो अपनी बेटी के लिए करने को मान जाता है। हकीकत में वो जानता था कि ऐसे नहीं होगा, वो पूरी ताकत लगा के खड़ा होने की काफी कोशिश करता है पर बेचारा नीचे गिर जाता है। ये देखकर एनी यहाँ से निकल जाती है। उतने में ही चार्ली दोस्त आई, उसका चेकअप करने के बाद सफाई कर रही थी तो उसे एनी का लिखा हुआ ऐसे मिलता है। वो समझ गई थी कि यहाँ उसकी बेटी आई थी और पढ़ाई में चार्ली उसकी मदद कर रहा है। उसे डांटती है कि तुम भूल गए, जब तुम्हारा डिवोर्स हुआ था तब क्या हुआ था, अपनी बेटी से तो तुम नहीं मिल सकते हो, ऐसे तुम पर कानूनी कार्रवाई हो सकती है। चार्ली कहता है मुझे इन बातों से कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे अपनी बेटी से हर हाल में मिलना है। जो बात सुनकर उसकी दोस्त चुप हो गई थी। थोड़ी देर बाद वो चार्ली को बर्गर खाने के लिए देती है। इसका एक टुकड़ा उसके गले में अटक गया, उसका दम घुटने लगता है, जो देखकर फौरन उसकी दोस्त पीठ थपथपाती है। जब टुकड़ा निकला उसकी जान बच पाती है। इस वजह से वो चार्ली से नाराज हो गई। गुस्से में उसे कहती है तुम्हें मरना है तो शौक से मरो, पर मेरे सामने ना मरना। लेकिन कुछ देर बाद गलती का एहसास होने पर वो चार्ली से माफी मांगती है और दोबारा उसे बर्गर खाने को दे देती है। ऐसे चार्ली की जिंदगी गुजर रही थी। हर रोज वो ऑनलाइन क्लास देता था, उसमें बहुत प्यार से पढ़ाया करता था, पर आज क्लास खत्म होने के बाद अपने पुरानी तस्वीर देखता है जिसमें उसका करीबी दोस्त भी था। चार्ली उसे याद करने लगा और उस कमरे में जाने लगता है जहां वो रहा करता था। दरवाजे पर ताला था। जैसे ही वो दरवाजा खोलता है चाबी नीचे गिर जाती है, जिसे वो उठा नहीं पाता। वो काफी कोशिश करता भी है लेकिन चाबी नहीं उठा पाता, तो वो हार मान के ही वापस आ जाता है। और उसकी बेटी वादे के मुताबिक आज भी उससे मिलने आती है, तो बहाने बहाने से चार्ली उससे बात करता है और काफी खुश नजर आ रहा था। उसे साथ साथ बता भी रहा था कि तुमने ऐसे में कौन कौन सी गलतियां की हैं। जी इस दौरान वो ये भी पूछ लेता है कि अपने मॉम की सुनाओ, ठीक है वो। ये सुनकर एनी चिढ़ जाती है, पूछती है कि आखिर आप इस बारे में क्यों पूछ रहे हैं। अभी एहसास हुआ इस बात का कि हमें आपने अकेला कर दिया था और कभी मुड़कर हमारी तरफ देखा तक नहीं। आप एक नंबर के मतलबी और खुदगर्ज इंसान हैं। अपने दोस्त की खातिर हमारे साथ ही सलूक किया। मुझे इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप क्या महसूस करते हैं।
आपको आपकी गलती का एहसास है क्योंकि आपकी ऐसी हालत आपके दोस्त की वजह से हुई है, ना कि हमारी वजह से हुई है। उसकी बातों को चार्ली नजरअंदाज कर देता है और बस इतना कहता है, तो मेरे लिए कैसे लिख दोगी क्या? ज्यादा नहीं, कुछ लाइंस, तब तक मैं अंदर जा रहा हूँ। इतना कहते ही वॉशरूम में चला जाता है और फूट फूट कर रोने लग गया था क्योंकि आज उससे कंट्रोल नहीं हो रहा था। ये चीज एनी ने भी महसूस करी थी, पर उसे कोई फर्क नहीं पड़ता। तभी दरवाजे पर दस्तक होती है। प्रीस्ट आया था और जब एनी को ये बात पता चलती है कि वो चर्च से आया है तो वो उसे कहती है, मैं कल फिर आऊंगी, तुम भी आना, मैंने तुमसे बात करनी है। इतना कहने के बाद वहां से चली जाती है और प्रीस्ट चार्ली को कहता है कि मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ। उसे अच्छी बुरी बातें बताने लगता है। इस पर चार्ली का जवाब यही था कि मुझे तुम्हारी इन बातों में कोई दिलचस्पी नहीं है, अगर तुम सच में मेरी मदद करना चाहते हो तो मेरे साथ आओ। उस कमरे के पास आता है, नीचे गिरी हुई चाबी उठवाकर कमरा खोलने को बोलता है। इसी वक्त चार्ली की दोस्त आ जाती है। प्रीस्ट को देखकर कहती है, ये लड़का दोबारा इधर क्या कर रहा है? तो चार्ली जवाब देता है कि इस पर गुस्सा करने की कोई जरूरत नहीं है, मैंने ही इसे बुलाया है। वो कहती है, इसे छोड़ो, ये देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाया हूँ, तुम्हारे लिए गिफ्ट। ये कहते ही वो व्हीलचेयर बाहर निकालती है, जिसके ऊपर बैठकर वो बहुत खुश हो गया था क्योंकि वो आसानी से इधर उधर हिल पा रहा था। लेकिन वो प्रीस्ट कहती है, जरा बाहर आना, तुमसे बात करनी है। बाहर लाकर उसे कहती है, दोबारा यहाँ कभी मत आना। प्रीस्ट मना कर देता है कि मैं ऐसे नहीं कर सकता, मुझे यहाँ आना ही होगा क्योंकि मैं चार्ली की मदद करना चाहता हूँ। इस दर्द भरी जिंदगी से उसकी जान छुड़वाकर उसकी दोस्त कहती है, तुम्हारे लिए बहुत छोटी सी बात होगी, पर चार्ली और मैंने बहुत कुछ सहा है, बर्दाश्त किया है, जिसके पीछे चर्च जिम्मेदार है। असल में चार्ली का दोस्त था वो मेरा भाई था, मगर उनकी गहरी दोस्ती देखकर मेरे डैड को एतराज होने लगा। उन्होंने कहा कि दो लड़कों की ऐसी दोस्ती हमारे रिलीजन की नजर में अच्छी नहीं मानी जाती, तो इसीलिए उन्होंने मेरे भाई को घर से निकालकर चर्च में भेज दिया। उसे काफी प्रेशर में रखा गया तो उसे तंग आकर मेरे भाई ने अपनी जान ले ली। उसके मरने से चार्ली ने इतनी टेंशन ले ली कि उसकी तबीयत खराब हो गई। आज उसकी ऐसी हालत है, वो इतना बीमार है और तभी से हम सभी सदमे से गुजर रहे हैं। यही वजह है कि हम हर चीज से नफरत करते हैं, तो हम तुम्हारी रिलीजन को, तुम्हारी चर्च को, किसी को भी पसंद नहीं करते। आगे कुछ बोलती उसे पहले चार्ली आ जाता है और प्रीस्ट से बोलता है, उठो शाबाश, जाओ तुम यहाँ से। वो बात मानता है, वो चला जाता है। थोड़ी देर बाद उसकी दोस्त भी जाती है। उनके जाते ही चार्ली उस कमरे में जाने की कोशिश करता है। हालांकि रास्ता छोटा था, पर भी, भी वो जैसे तैसे चला ही जाता है। अपनी पुरानी चीजें देखकर अपने दोस्त को याद करने लगता है। वो काफी जज्बाती हो जाता है। चार्ली को यहाँ एक कॉपी मिलती है। इस पर एनी ने ऐसे लिखा था, लेकिन उसने बस तीन लाइन ही लिखी थी। वो चार्ली बहुत खुश हो जाता है क्योंकि अपनी बेटी में अपनी झलक देखता है। वे इस बारे इतना सोचता है कि हंसने लगता है, इसलिए उसे दोबारा से दिल का दौरा पड़ता है। लेकिन जैसे तैसे वो खुद को संभाल ही लेता है। अगली सुबह दोबारा एनी आती है। दोबारा एनी आती है। चार्ली कहता है कि आज मैं अपनी बेटी से अपने दिल की बात करना चाहता हूँ। एनी गुस्से में कहती है, पर मैं आपसे कोई बात करना नहीं चाहती। आप मुझे ये बताइए कि जब मैं छोटी थी आपको कुछ जरा भी ख्याल नहीं आया हमसे बात करना, मिलना, सब कुछ बंद कर दिया। वजह जान सकती हूँ। चार्ली जल्दी जवाब देता है कि अपने दोस्त से इतना करीब होने की वजह से ये सब मुझसे नफरत करने लगे।
यही वजह थी कि मैं तुमसे नहीं मिला क्योंकि इस चीज का तुम पर भी बुरा असर पड़ सकता था। फौरन एनी बोल पड़ती है, अच्छा छोड़ो इन बातों को, मैं सैंडविच बनाने लगी हूँ, आप खाएंगे? इस बात चार्ली खुशी खुशी मान जाता है कि मेरी बेटी अपने हाथों से सैंडविच बना रही है, लेकिन सैंडविच खाते ही वो गहरी नींद में सो जाता है। और जैसे ही एनी उस खुफिया कमरे में जाती है तभी दरवाजे पर दस्तक होती है, जो कि प्रीस्ट आया था, जिसे एनी अंदर खींच लेती है, लेकिन चार्ली की ऐसी हालत देखकर घबरा गया था कि इतनी आवाज होने के बाद भी वो नहीं उठाता। तभी एनी बताती है कि मैंने उनकी सैंडविच नींद की गोलियां मिला दी थी, जो वो प्रीस्ट सुनकर डर जाता है। कितने अजीब लड़की है, वो बोलता है कि मैं यहाँ से जा रहा हूँ। एनी फौरन बोलती है नहीं बैठो, कहीं भी नहीं जा सकते तुम, और अपनी बातों में उलझा कर सिगरेट पीने पर मजबूर करती है। और अब जैसे प्रीस्ट सिगरेट पीना शुरू करता है वो उसकी वीडियो बना देती है और कहती है अब तुम वही करोगे जो मैं तुम्हें करने को कहूंगी, वरना तुम जानते ही हो कि मैं तुम्हारे साथ क्या कर सकती हूँ। मैं जानती हूँ कि तुम चर्च से नहीं हो, तुम सच बताना शुरू करो कि आखिर तुम कौन हो। ये सुनकर प्रीस्ट डर जाता है और उस खुफिया कमरे में आकर खुद को कमरे में बंद कर देता है। तभी एनी बाहर दरवाजे पर आगे बैठ गई और कहती है चलो अपनी कहानी बताना शुरू करोगे। प्रीस्ट बताने लगता है कि मैं यहाँ चर्च में काम करने ही आया था, लोगों की मदद करता था, पर एक दिन मुझे एहसास हुआ कि मैं लोगों की मदद नहीं कर पा रहा हूँ। चर्च वालों को अपना तरीका बदलने को कहा, लेकिन जब उन्होंने मेरी एक भी बात नहीं मानी तो मैंने वहां की सारे पैसे चुरा लिए और भाग गया। इसके बाद अब मैं रहता तो अलग ही हूँ, लेकिन अभी भी लोगों की मदद ही कर रहा हूँ। ये सारी बातें बता तो रहा था पर ये नहीं जानता था कि एनी ये सारी बातें अपने मोबाइल पर रिकॉर्ड कर रही है। दरवाजा पर फिर बजता है। ये दोनों जब दरवाजा चेक करने जाते हैं तो देखते हैं कि चार्ली की दोस्त अपने साथ चार्ली की वाइफ को लाइए। उसके दोस्त चार्ली को होश में लाने की कोशिश करती है, मगर जब वो नहीं आता तो एनी सच बता ही देती है। मैंने दरअसल इनके सैंडविच में इतनी नींद की गोलियां मिला दी थी जो सुनकर उसकी दोस्त ऑक्सीजन की मदद से उसे होश में लाने लगी थी। मगर एनी पर इन दोनों को काफी गुस्सा आ रहा था, लेकिन चार्ली की वाइफ उसके दोस्त को चार्ली के इतना करीब देखकर उस पर गुस्सा करने लगती है। और तुम पैसों की लालच में ये सब कर रही होगी, इसीलिए यहाँ आकर चार्ली सेवा करती हो ताकि उसके सारे पैसे तुम्हें मिल जाएंगे। बेचारे की दोस्त जवाब देती है कि नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं है, ये मेरा दोस्त है इसलिए सब कुछ करती हूँ और वैसे भी इसके पास कोई पैसे नहीं है। उसकी वाइफ कहती है कि मुझे लगता है तुम इस बारे में नहीं जानती है, चार्ली के पास लाखों में डॉलर है। सुनकर उसकी दोस्त चार्ली पर गुस्सा करने लगती है कि तुम्हारे पास इतने पैसे हैं मगर तुम फिर भी अपनी जिंदगी इस हालत में गुजार रहे हो और हॉस्पिटल में भी नहीं जाते हो, और मेरा जरा भी एहसास नहीं तुम्हें, मैं पाई पाई जोड़कर मैं तुम्हारे लिए चीजें लाती हूँ। इतना बोल के गुस्से में वो यहाँ से चली जाती है। अब भी रैनी दोबारा बदतमीजी करने लगी थी, इसलिए उसकी मॉम डांट कर उसे वहां से भगा देती है। चार्ली को बताती है कि मैंने जानबूझ के एनी को तुमसे मिलने नहीं दिया क्योंकि वो बहुत ही बुरी है। वो इस कदर जालिमाना है कि उस वक्त अगर तुम इसे मिलते तो वो शायद तुम्हें मार ही देती। चार्ली जवाब देता है कि मैं नहीं मानता, वो मेरी अच्छी प्यारी बेटी है। ये बात सुनकर उसकी वाइफ फोन पर फोटोज दिखाती है जिसमें एनी ने अपने ही डैड की तस्वीरें इंटरनेट पर डाली हुई थी और काफी मजाक बनाया हुआ था। जिसके बाद ही दोनों अपने पुराने वक्त को याद करने लगते हैं कि हम एक साथ कितने खुश थे। चार्ली बोलता है, मैं मरने से पहले अपनी बेटी के लिए कुछ करना चाहता हूँ।
मेरे अकाउंट में जितने भी पैसे हैं मैं वो सारे एनी को दे दूंगा। उसकी वाइफ मना करती है कि मत करना, ऐसा गलत करोगे क्योंकि वो और बिगड़ जाएगी। इतना कह के वो चली जाती है। तभी चार्ली पिज्जा भी आ गया था और आज वो खुद जाता है पिज्जा लेने। पिज्जा लेने के लिए बाहर जाता है तो डिलीवरी बॉय जैसे ही चार्ली को देखता है वो बहुत डर जाता है। इस वजह से चार्ली को इतना गुस्सा आ गया था कि अंदर आकर वो गुस्से में पिज्जा खाने लगता है और फिर चॉकलेट टॉफियां खाता है। फ्रिज में देखने लगता है। इतना सारा साथ खाने से उसको उल्टियां भी होने लगी। तभी उसकी दोस्त आती है जो चार्ली को कहती है कि मैं जानती हूँ तुम अपना इलाज करवा सकते थे पर जानबूझ के नहीं करवाया क्योंकि तुम खुद को सजा देना चाहते थे। ये मेरे लिए कितने दुख की बात है। पहले मेरा भाई छोड़ के चला गया और आज तुम जा रहे हो। वो जानती है चार्ली की हालत खराब हो रही थी। वो अपनी आखिरी सांसें गिन रहा था, लेकिन अभी भी वो हॉस्पिटल जाना नहीं चाहता। वो फिर चार्ली को गले मिलकर वहां से जाने लगती है। तभी एनी गुस्से में यहाँ आती है और कहती है क्या किया आपने, मुझे ठीक से नहीं पढ़ाया, मैं फिर फेल हो गए। जो शायद ऐसे की वजह से हुआ वो आपने मुझे वेस्ट ऐसे लिख के दिया होगा। चार्ली जवाब देता है बेटा एक बार जरा इस ऐसे जोर से पढ़ो। और अब जैसे एनी पढ़ने लगती है, चार्ली उसे जज्बाती होते हुए बताता है जब तुम चौथी क्लास में पढ़ रही थी ऐसे तुमने तब लिखा था तुम बहुत खास हो, और अब बंद करो खुद को सजा देना और दूसरों की नजर में अच्छा साबित करना। और मैं जानता हूँ तुम आगे जाके बहुत कामयाब बनोगी, तुम पर भरोसा है मुझे। और एनी भी उसकी ये बातें सुनकर रोने लगती है। उनकी तरफ देख के बोली ये आपने क्या हालत बना ली है, आप क्या कर रहे हैं, आपको हॉस्पिटल जाना चाहिए। चार्ली दुखी होते हुए बोलता है नहीं मेरा टाइम आ चुका है। एनी ये बात सुनकर फूट फूट कर रोने लगती है। चार्ली उसे कहता है मेरी प्यारी बेटी आखिरी बार मुझे ऐसे ही पढ़ के सुना दो ना। तो जैसे वो ऐसे पढ़ने लगती है। चार्ली अपनी पूरी ताकत इकट्ठा करने लगता है और वो खड़ा होता है और अपने पैरों से चल के इसके पास जाने लगता है। एनी भी ऐसे पढ़ते पढ़ते उसके पास आ रही थी और फिर उसकी मुस्कुराहट के साथ ही चार्ली की मौत हो जाती है। उसकी आत्मा सीधा हेवन यानी स्वर्ग में गई थी, जहां वो खुश था, आराम से जिंदगी गुजार रहा था। और इसी के साथ चार्ली की दुख भरी कहानी इधर ही खत्म हो जाती है।